जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, संपूर्ण हिंदी साहित्य मात्र एक वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा आज, है ना। अगर बात करें बीए द्वितीय वर्ष चतुर्थ सेमेस्टर में जो आपकी हिंदी साहित्य की बुक का नाम है हिंदी अनुवाद, मात्र इस क्लास को देखने के बाद आपको कोई दूसरी क्लास वीडियो या फिर सीरीज से पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस क्लास को इतना दमदार कंटेंट के साथ बनाया गया है कि आपके एग्ज़ाम में सीधे सीधे क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएं। दोस्तों, बहुत अच्छा और एक बेहतरीन कंटेंट लाने के लिए एक बेहतर रणनीति की ज़रूरत होती है। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से बारीकी से समझने के बाद और आपके पिछले एग्ज़ाम्स को एनालाइज करने के बाद आज की इस क्लास को हमने डिज़ाइन किया है। दोस्तों, MCQ फॉर्मेट में जो है आपके एग्ज़ाम्स होने हैं, तो सारी चीज़ों को वन लाइनर के फॉर्म में और MCQ फॉर्म में रखेंगे। संपूर्ण डिटेल्स के साथ आज की इस वीडियो को हम जल्द से जल्द 20 से 30 मिनट में कंप्लीट कर देंगे। बहुत बेहतरीन, बहुत उम्दा। आप चीज़ों को लिखते हुए चलेंगे और सारी चीज़ों को अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा, अनुवाद विज्ञान किसकी कृति है? दोस्तों, बात करेंगे अगर अनुवाद विज्ञान की कृति की तो डॉक्टर भोलानाथ तिवारी की जो है अनुवाद विज्ञान कृति हो जाएगी। अनुवाद कला सिद्धांत और प्रयोग, अगर हम इसकी बात करें तो ये प्रोफेसर कैलाश चंद्र भाटिया जी की है। याद रखना पड़ेगा, अनुवाद विज्ञान डॉक्टर भोलानाथ तिवारी जी की है, अनुवाद कला और सिद्धांत प्रयोग प्रोफेसर कैलाश चंद्र भाटिया जी की है। दोनों में है ना जरा सा डिफरेंस है, आप परेशान ना हो, कंफ्यूज ना हो। बात करेंगे एक और रचना की, नाम है ट्रैवलर, वेरी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं आपके एग्जाम में। तो ओलिवर गोल्ड स्मिथ की ये कृति हो जाएगी, है ना, और अनुवाद इसको किया था पंडित श्रीधर पाठक जी ने हिंदी में। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, मुहावरों के अनुवाद में क्या स्थिति होती है? तो दोस्तों, मुहावरे के अनुवाद की अगर बात करें तो कठिनाई का जो है अनुभव होता है, कठिनाई उत्पन्न होती है। दोस्तों, एक और अगर बात आपको बताएं हम अनुवाद से संबंधित, तो अनुवाद का अगर क्षेत्र पूछ लिया जाए आपसे तो विश्व साहित्य की परिकल्पना और वार्तालाप, धर्म, ये सभी जो है अनुवाद के क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, है ना। अगर अनुवाद के क्षेत्र में और भी चीज़ें आपसे पूछे तो ज्ञानात्मक साहित्य, भावात्मक साहित्य या फिर शिक्षा की बात करें तो ये सारी चीज़ें आती हैं। अगर कार्यालय न्यायालय संबंधी क्षेत्र पूछ लिए जाए तो अनुवाद के क्षेत्र में पत्राचार, कार्यालय और न्यायालय, ये सब चीज़ें आती हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अब एक छोटी सी बात और समझ लो, विषय के आधार पर अनुवाद कितने भेद होते हैं अनुवाद के, तो आप कहेंगे सर छः भेद होते हैं। बहुत बढ़िया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, मैं गोया हूँ, ये किसकी मूल कृति है? तो ये वोंजेंस्की की जो है कृति है मैं गोया हूँ, वो ये रसियन भाषा के कवि हो जाएंगे, है ना। ये किसके कवि हो जाएंगे? तो आप कहेंगे सर रसियन भाषा के कवि हो जाएंगे। दोस्तों अब हम एक से लेकर पंद्रह क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और जब ये पंद्रह क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे तो फिर हम एक से लेकर बीस क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पर रहेगा, लिखना आप स्टार्ट रखेंगे, लिखना बंद नहीं करेंगे, ठीक है। देखो हमने आपको पहले भी बहुत सारी चीज़ें करवाई हैं, ठीक है। तो चूँकि आज की जो क्लास है वो संपूर्ण सब्जेक्ट को कंप्लीट करने वाली क्लास रहेगी, महामैराथन जिसे हम कहेंगे, तो बिल्कुल इस क्लास में जो है सारी चीज़ों को जोड़ करके और सबका निचोड़ आपको दिया जाएगा। डिक्शनरी शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई है? तो आप कहेंगे सर डिक्टो शब्द से जो है लैटिन भाषा के डिक्शनरी शब्द की उत्पत्ति हुई है। बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट, अब हम कुछ फैक्ट इसमें समझेंगे, जो फैक्ट मैंने पहले भी आपको बताए हैं। वैज्ञानिक आयोग तथा तकनीकी शब्दावली आयोग की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी को हुई है। भार्गव आदर्श हिंदी शब्दकोश का प्रकाशन वर्ष देखें तो उन्नीस सौ पचास है। राष्ट्रीय भाषा कोश का प्रकाश वर्ष देखें तो उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। क्या हो जाएगा भाई? उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा। और हिंदी शब्द सागर के प्रधान संपादक कौन थे, अगर आपसे ये बात पूछ ले तो आप कह देना सर श्याम सुंदर दास थे। कौन से? बाबू श्याम सुंदर दास थे। दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा। अब विज्ञापन से संबंधित चीज़ों को हम कंप्लीट करेंगे। देखो विज्ञापन कितने तरह से दिए जाते हैं, तो आप कहेंगे सर विज्ञापन दो तरह से दिए जाते हैं। अब वो दो तरह कौन-कौन से हैं? देखो एक है मुद्रित माध्यम, दूसरा हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक माध्यम। आप सबसे पहले एक बात बताओ, आपको समझ आ रही बात कि नहीं आ रही विज्ञापन क्या है? विज्ञापन है अपनी वस्तु, अपने आपकी जो वस्तु है, आपका जो पदार्थ है, आपकी जो भी प्रॉपर्टी है, जो भी चीज़ आपकी है, उसको आप जन जन तक पहुंचाएं, उसके बारे में लोगों को बताएं, है ना। लोग सबके पास वो खबर पहुंच जाए और सब लोग उसको सुन लें, सबको पता चल जाए उस बारे में। तो ये होता है कि प्रचार प्रसार करना। और फिर कैसे आप प्रचार प्रसार करते हैं, तो उसके दो माध्यम बताए गए हैं, एक तो मुद्रित माध्यम, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक माध्यम। अब मुद्रित माध्यम अखबार के अखबार में आप निकाल देते हैं ये विज्ञापन के जरिए कि भाई ये ये काम हो रहा है, है ना, सबको पता चल जाए किसी भी चीज़ का, है ना। होर्डिंग लगा देते हैं, पोस्टर जो है लगा देते हैं। या फिर इलेक्ट्रॉनिक माध्यम की बात करें तो सबसे बढ़िया है इंटरनेट, ठीक है। इंटरनेट के माध्यम से जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं सब पे चीज़ें डाली जाती हैं और सब तक लोगों तक जो है अपनी खबर को पहुंचाया जाता है। मोबाइल की बात करें, चैनल की बात करें, टीवी, रेडियो, है ना, इन सब के माध्यम से सबकी जो चीज़ें हैं वो इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के अंतर्गत आती हैं और लोगों तक विज्ञापन जो है पहुंचाए जाते हैं। प्रशासनिक पत्र व्यवहार में किसका प्रावधान है, तो द्विभाषा का है, ठीक है। द्विभाषा का अर्थ होता है दो भाषाओं का प्रावधान है। अब वो दो भाषाएं कौन सी हो सकती हैं, ठीक है।
लाइक कर दो वीडियो को अगर अच्छा लग रहा हो, हेल्पफुल लग रहा हो तो, है ना। लाइक कर, आप जैसे लाइक करते हैं ना तो हम आपको क्या ही बताएं, हमें और ऊर्जा मिलती है, हमें लगता है और नई वीडियोस हम आपके लिए बना कर लाएं। भाषा क्या है भाई साहब? भाषा जो है वो एक अर्जित संपत्ति है। क्या है? अर्जित संपत्ति है। भाषा को, भाषा का अर्जन किया जाता है। ऐसा नहीं है कि भाषा आप जन्म से माँ के गर्भ से आती है, बिल्कुल नहीं। अब आपको भाषा का अर्जन करना पड़ेगा, समझनी पड़ेगी, सीखनी पड़ेगी। दोस्तों फैक्ट हम जानेंगे यहाँ से, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार जो है संघ की राजभाषा हिंदी है? तो अनुच्छेद 343 के अनुसार जो है भारतीय संविधान के राजभाषा हिंदी है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्णित है, ठीक है। अनुच्छेद 343 में है। अनुसूची कौन सी है? तो आप कहेंगे सर आठवीं अनुसूची में है। कितनी भाषाएं हैं आठवीं अनुसूची में? तो आप कहेंगे सर 22 भाषाएं हैं। कौन सी भाषा नहीं है? तो आप कहेंगे सर संस्कृत भाषा को छोड़ करके जो है वो 22 भाषाएं हैं। लेकिन मूल रूप से अगर देखा जाए तो कितनी भाषाएं हैं? तो आप कहेंगे सर 14 भाषाएं जो हैं, 14 भाषाएं जो हैं इसमें हैं। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, कमीशन का हिंदी पर्याय क्या है? तो कमीशन का जो हिंदी पर्याय है वो है आयोग। क्या है भाई? आयोग, है ना। अब यहाँ से 3 से 4 जो है हम हिंदी पर्याय समझते हैं बहुत अच्छे तरीके से। देखो इंश्योर, इंश्योर का अर्थ होता है सुनिश्चित करना। क्या होता है भाई? सुनिश्चित करना। डिपेंडेंट, इसका अर्थ होता है आश्रित। देखो हिंदी पर्याय आएंगे, ठीक है, हिंदी पर्याय का सीधा अर्थ है कि इंग्लिश में मीनिंग लिखी होगी और आपको बताना होगा कि इसको हिंदी में हम क्या कहते हैं, ठीक है। और ये हिंदी का अर्थ सीधा हुआ कि केवल हिंदी में ही बताना है आपको, क्योंकि वहाँ पे हिंदी के शब्द ही मिलेंगे आपको। ऐसा नहीं है जैसे मैंने आपसे पूछ लिया कि बताओ फ्री, है ना, फ्री को क्या कहेंगे, तो आपको वहाँ पे मुफ्त लिखा नहीं दिखेगा, वहाँ पे आपको निःशुल्क लिखा दिखेगा, ठीक है, जो हिंदी भाषा का शब्द है। ऐसा नहीं कि हम हिंदी भाषा में अरबी, फारसी, उर्दू या फिर अदर भाषाओं के जो सब्जेक्ट, अदर भाषाओं के जो वर्ड हैं उन्हें हम मिला दें, बिल्कुल नहीं मिलाएंगे, केवल हिंदी भाषाओं के ही शब्द वहाँ पे रहेंगे, ठीक है। चलो अब देखो इंश्योर क्या अर्थ क्या हुआ, तो आप कहेंगे सर सुनिश्चित करना। डिपेंडेंट आश्रित हो जाएगा, अकाउंट ऑफिसर लेखाधिकारी हो जाएगा, अटेंडेंट का मतलब परिचर हो जाएगा, पेज अकाउंट अर्थात अदा खाता हो जाएगा। 1980 में बैंकों का, कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, तो आप कहेंगे सर 6 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। ये एक्स्ट्रा बात है, आप जरूर लिख लें अपनी कॉपी में, आ सकता है। रेंट बात करें तो किराया, क्लर्क को लिपिक कहेंगे, स्टेनोग्राफर को आंसू लिपिक कहेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। 5 नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा। हिंदी अनुवाद अधिनियम पार्लियामेंट में कब पारित हुआ, ठीक है, बता दो जल्दी से। तो सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में हिंदी अनुवाद अधिनियम पार्लियामेंट में पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखो ये वो क्वेश्चन है जो सीधे आपके एग्जाम में आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। छः नंबर का प्रश्न रहेगा, हमारे देश में अधिकांश कार्य क्षेत्र की भाषा कौन सी है? तो कार्य क्षेत्र की भाषा की अगर बात करें, ऑफिशियल लैंग्वेज अगर देखी जाए तो अंग्रेजी ही है, ठीक है। और अगर राजभाषा की बात करें तो हिंदी है। देखो हमारा जो भारत है, हमारे संविधान में जो वर्णित है वो राजभाषा कहा गया है, राष्ट्रभाषा नहीं कहा गया है, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। किस अनुच्छेद में है? तो अभी बताया था 343 अनुच्छेद में है, ठीक है। कितनी भाषाएं हैं? तो आप कहेंगे सर 22 भाषाएं हैं, ठीक है। संस्कृत भाषा उसमें नहीं है, मूलतः हमने आपको बताया है 14 भाषाएं हैं, ठीक है। चलिए, हमारा भारत किस प्रकार का देश है? तो आप कहेंगे सर गणतांत्रिक देश है, है ना। धार्मिक, ग्राम प्रधान, प्रजातांत्रिक आपको विकल्प नहीं लगाने हैं। सात नंबर का प्रश्न, कोश का प्रकार है या फिर कोश एक रूप है, आपको बताना है। तो भाई कहेंगे ये थिसोरस, ये वर्ड काफ़ी प्रचलित हुआ है। देखो हमने पहले भी बताया था, सब प्रकार जो है इसके शब्दकोश, थिसोरस, पर्याय, कोर्स, है ना, ये सब चीज़ें हैं। कोश, सभाषिक कोश, विषय कोश, ये सब जितने भी कोश आपको दिख रहे हैं ये सब थिसोरस के प्रकार के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो ये कोश के ही प्रकार है जिसमें आप भाषिक या फिर शब्दकोश वगैरह पढ़ते हैं। बात करेंगे प्रश्न नंबर आठ की, थेसोरस शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो थेजोरस से हुई है। और थेजोरस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग पीटर मार्क रोजेट ने किया था। याद रखेंगे कब किया था? उन्नीस सौ बावन में किया था। इस बात को भी आप भूल नहीं सकते हैं, आपको याद करना पड़ेगा दोस्त। आठ नौ नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। देखो संपूर्ण जो है चीज़ों को कंप्लीट करना है आज, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। बहुत सारे विद्यार्थी हमसे कहते हैं कि सर आप फास्ट पढ़ाते हैं, तो आज आप देख भी रहे होंगे कि चीज़ों को धीरे-धीरे कराने की कोशिश करी जा रही है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ, हो सकता है कि मैं फास्ट मैंने कई बार पढ़ाया तो आपको है ना चीज़ें हो सकता है कि जल्दी जल्दी में, तो मैं चाहता हूँ कि भाई ऐसा ना हो आपके माइंड में सारी चीज़ें बैठ जाएँ, आप समझ पाएँ चीज़ों को, इस वजह से मैं स्लो पढ़ा रहा हूँ आज, है ना। प्रश्न नंबर नौ आपकी स्क्रीन पर रहेगा। आप बताओ अगर ज़्यादा स्लो है तो आप हमें कमेंट में बता देना, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो जो है थोड़ी सी फास्ट मिलेगी आपको। प्रश्न नंबर नौ की बात करूंगा, इजी ऑन क्रिटिसिज्म का हिंदी अनुवाद किसने किया? तो पंडित जगन्नाथ दास रत्नाकर साहब जी ने जो है इजी ऑफ क्रिटिसिज्म का हिंदी अनुवाद किया था। किस नाम से जो है इसका अनुवाद हुआ था? तो आप कहेंगे सर समालोचना दर्श के नाम से हुआ था। अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद राजा लक्ष्मण सिंह ने किया था। और पिछले वीडियो में भी हमने आपसे पूछा था कि अभिज्ञान शाकुंतलम के जो लेखक हैं वो कौन हैं, है ना। आप जल्दी से हमें इस बार भी कमेंट करके बता दो, है ना। बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिए थे, जिनने सही दिए थे, ठीक है, मैंने उनके पढ़ भी लिए थे, मैं आपको आंसर नहीं बता रहा हूँ, आप जल्दी से कमेंट करो, उसके बाद मैं आंसर आपको बता दूंगा, ठीक है, आप अगर गलत बताते हैं तो। दस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, अनुवाद के भाषा स्तर पर जो भेद हैं वो कितने होते हैं? तो दो भेद होते हैं, अभी मैंने बताया था आपको, समस्त और समिति सीमित।
ठीक है, अब अगर देखें अनुवाद के पाठ विस्तार के आधार पर भी दो भेद होते हैं, पूर्ण और आंशिक, है ना। सब्सक्राइब कर करके आप जुड़ सकते हैं अपने परिवार BSc AIM WITH SHIVAM से, जो बात करता है राष्ट्र हित में देश हित में फ्री शिक्षा की। दोस्तों बहुत जल्द आपके और जो आपके विषय हैं, राजनीति विज्ञान हो, एजुकेशन हो, कोशिश है कि उनकी भी मात्र एक क्लास बनाकर सारे पूरे विषय को कंप्लीट कर दिया जाए। बारह नंबर का प्रश्न, टू गेट ब्लड थर्स्टी मुहावरे का हिंदी अनुवाद है, तो खून का प्यासा होना इसे कहते हैं टू गेट ब्लड थर्स्टी, है ना। थर्स्टी मीन्स क्या होता है? प्यास, है ना, प्यासा होना। एक और कहावत मुहावरे में कही जाती है स्टोन्स थ्रो, यानी कि कम दूरी पर होना या पास होना। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, अनुवाद के संशोधन हेतु कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है? तो आप कहेंगे सर पुनरीक्षण शब्द जो है अनुवाद के संशोधन हेतु प्रयोग किया जाता है। ठीक है, बहुत बढ़िया, आप समझ गए होंगे। चलो दोस्तों एक बात और बताओ, पौधा और संयंत्र के लिए जो शब्द है वो प्रयोग किया जाता है तो उसे कहते हैं प्लांट, है ना। जैसे कहते हैं ना कोई मशीनरी आपका काम अगर लगा है तो कहते हैं प्लांट लगा लिया है, है ना। और यहाँ पर पौधे की बात करें तो उसके लिए भी हम प्लांट की संज्ञा देते हैं। बात करेंगे फोर्टीन नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, काव्य दर्श किसकी रचना है? दंडी की रचना है। अनुवाद कला डॉक्टर बिशंबर डॉक्टर विश्वनाथ अय्यर साहब, है ना। और कहावतों व मुहावरों का हिंदी मुहावरों के अनुवाद का जो वर्णन है वो भी डॉक्टर विश्वनाथ अय्यर साहब ने किया था, इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे। पंद्रह नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, ट्री ऑफ नॉलेज का हिंदी पर्याय क्या है? तो आप कहेंगे सर ज्ञान वृक्ष। बुल एंड वियर तो तेजी और मंदी, है ना। अनुवाद विज्ञान किसकी कृति है? डॉक्टर भोलानाथ तिवारी जी की है, है ना। शेयर कर सकते हैं वीडियो को आप अगर अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो। बाकी और अब हम ये पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, अब हम बढ़ते हैं एक से लेकर के बीस क्वेश्चन की तरफ। फिर से पहले प्रश्न से हम फिर शुरू करते हैं। अनुवाद शब्द जो है वो किस भाषा से लिया गया है? तो हम कहेंगे अनुवाद शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है। और आपको हमने पहले भी बताया था कि जो अनुवाद शब्द है वो लैटिन भाषा के ट्रांसटेलम शब्द से लिया गया है। अनुवाद है क्या? कहा था अनुवाद एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम एक भाषा में व्यक्त विचारों को दूसरी भाषा में परिवर्तित करते हैं दोस्त। ठीक है, आपके जो विचार हैं, आपकी जो थॉट है, आप उनको क्या करेंगे, एक भाषा से दूसरी भाषा में जब आप ट्रांसफ़र करते हैं, चेंज उन्हें करते हैं, तो ये जो प्रक्रिया है उसको हम अनुवाद कहते हैं, ट्रांसलेट कहते हैं। और ट्रांसलेट ट्रांसटेलम का ही एक शब्द है जिससे जो बना है अनुवाद। ठीक है, यह एक भाषिक प्रक्रिया है, आप याद रखेंगे, है ना। और अभी तक अगर लाइक नहीं किया है तो आप लाइक कर दो यार। ठीक है, बात करेंगे दूसरे क्वेश्चन की। स्पेस किसी मूल या स्रोत पाठ को किसी अन्य भाषा के पाठ में परिवर्तित करने की जो प्रक्रिया है उसको क्या कहते हैं? तो सर उसको भी अनुवाद कहते हैं, बिल्कुल।
देखो, भाषाओं का जो अनुवाद है वो दो प्रकार से किया जाता है। किन किन भाषाओं से? देखो, पहला देखो, एक ही भाषा में अनुवाद, ठीक है, अंतर्भाषा इसको कहते हैं, एक ही भाषा में अनुवाद, और एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद, इसको अंतर्भाषी कहते हैं। अब आप कह रहे होंगे सर एक ही भाषा में कैसा? देखो, जैसे आपको पता होगा हिंदी भाषा के कुछ जो कलिष्ठ शब्द होते हैं, बहुत ज़्यादा जैसे हम कहते हैं कठिन शब्द होते हैं, तो हमने पहले भी आपको इसी का एग्जाम्पल लेके आपको समझाया था कि जैसे कलिष्ठ हुआ, कलिष्ठ का अर्थ क्या होता है? तो आप कहेंगे सर कठिन होता है। तो अब अगर कठिन होता है तो कलिष्ठ आपको समझने में थोड़ी सी कठिनाई हुई, तो आपको जब समझने में कठिनाई हुई तो उसका अनुवाद किया गया हिंदी का, हिंदी में ही इसको इस वजह से क्या किया गया, कठिन बताया गया दूसरे अर्थ में। तो आप समझ गए होंगे कि अगर इस तरह से अगर अनुवाद किया जाता है तो उसे अंतर्भाषा कहते हैं दोस्त, है ना। और अगर बात करेंगे एक भाषा से दूसरी भाषा में जब हम अनुवाद करते हैं तो उसे अंतर्भाषी कहते हैं। बहुत बढ़िया, चलो वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है लिप्यंतरण। क्या है? पाठ का एक स्क्रिप्ट से दूसरी स्क्रिप्ट में रूपांतरण। अर्थ, इसका अर्थ हुआ एक लिपि से दूसरी लिपि में अगर रूपांतरण हो जाए तो हम कहते हैं लिप्यंतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, भाषा में संकेत और संकेत प्रणाली, प्रणालियों का जो अध्ययन है उसको क्या कहते हैं? तो आप कहेंगे सर उसको लाक्षणिकता कहते हैं या फिर कहते हैं सांकेतिकता। ठीक है, संकेत और संकेत प्रणालियों की जब भी बात आती है तो सांकेतिकता कहा जाता है या लाक्षणिकता कहलाता है। ठीक है, सब्सक्राइब कर सकते हैं आप अगर अच्छा लग रहा हो, हेल्पफुल लग रहा हो तो। बात करेंगे चार नंबर के प्रश्न की, परंपरागत रूप से जो है किसको लेखक से निम्न स्तर का माना जाता था? तो आप कहेंगे सर अनुवादक को जो है लेखक से निम्न स्तर का माना जाता था। अब बताओ आप अभी मानते हैं क्या निम्न स्तर का, है ना? अब तो नहीं मानते ना निम्न स्तर का, अब तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने लगी है ट्रांसलेटर की। पाँच नंबर के प्रश्न की बात करेंगे, डैश का विचार सत्रहवीं शताब्दी में खोजा जा सकता है। तो मशीन अनुवाद का जो विचार है वो सत्रहवीं शताब्दी में खोजा जा सकता है। दोस्त बात करेंगे अगर, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन की, सबसे पहले एक बात बताओ आप हमें। देखो मशीन अनुवाद ये हुआ कि खोजा जा सकता है, नहीं होना चाहिए, खोजा जा चुका है, है ना, क्या हुआ, खोजा जा चुका है दोस्त। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, आप समझो आप छः नंबर का प्रश्न, अनुवाद अध्ययन में उत्कृष्ट योगदान किसने दिया? तो पीटर रॉबिन्सन की बात करेंगे अगर, तो इनने अनुवाद अध्ययन में बहुत अच्छा योगदान इनने दिया था। ठीक है, अब पीटर रॉबिन्सन हैं क्या? ये कवि हैं, अनुवादक भी हैं, ट्रांसलेटर भी हैं और अंग्रेजी और अमेरिकी साहित्य के प्रोफेसर भी थे। ठीक, सात नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, अनुवाद सिद्धांत जो है वो होता है कैसा? तो आप कहेंगे सर मानक होता है दोस्त। क्या होता है? मानक होता है। आठ नंबर का प्रश्न, किस अनुवाद को प्रत्यक्ष अनुवाद या फिर निकट अनुवाद भी कहा जाता है? तो आप कहेंगे सर शाब्दिक अनुवाद को जो है वो एक प्रत्यक्ष अनुवाद या फिर निकट अनुवाद की हम संज्ञा देते हैं। और ये वह है जो संरचना, रूप या शैली को बदले बिना मूल सामग्री को बनाए रखता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? प्रत्यक्ष अनुवाद या फिर निकट अनुवाद की हम इसे संज्ञा देते हैं। नौ नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा, अनुवाद का सिद्धांत सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया? दोस्त डॉलट ने किया, ठीक है, किसने किया? तो आप कहेंगे सर डॉलट ने किया। और इन सब क्वेश्चन को आप लिखते हुए चलना, है ना, कोई भी क्वेश्चन मिस ना करना, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, महत्वपूर्ण हैं आपके परीक्षा की दृष्टि से। सारी चीज़ों को एनालाइज करने के बाद जो है इस क्लास को हमने डिज़ाइन किया है, तो आप चीज़ों को लिखते हुए चलें, है ना, और लास्ट में आप रिवीजन करके जाएँ, देखना आप एग्जाम हॉल से मुस्कुराते हुए बाहर रहेंगे, ठीक है। ज़रूरत पड़ेगी तो और भी क्वेश्चन करा देंगे, आप बिल्कुल टेंशन ना लो, ठीक है। चलो दस नंबर का प्रश्न, कविता का अनुवाद करने की कला किसके द्वारा लिखी गई? तो ये जो कला है वो लिखी गई थी बर्टन राफेल, राफेल के द्वारा। किसके द्वारा? बर्टन राफेल के द्वारा, कविता का अनुवाद करने की कला, ठीक है, बर्टन राफेल, याद रखेंगे बात, है ना, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। फ्रेंच भाषा में उई और सी शब्द के जो दो उपयोग हैं वो हाँ है केवल, है ना, उई और सी, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट बारह, बाइबल का जो सदियों से कई भाषाओं में अनुवाद किया गया है, यहाँ पे आपको बाइबल भरना है, ठीक। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है तेरह नंबर का, कोई भी दो भाषाएं इतनी समान नहीं होती हैं कि उन्हें क्या किया जाए, भाई यहाँ पे समान भरना है, समान पहले ही भर गया है, वास्तविकता का प्रतिनिधित्व करने वाला माना जाए, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो शेयर करो क्लास को। चलिए अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, अनुवाद मूल्यांकन के कितने आधार हैं? तो आप कहेंगे सर चार आधार हैं। अब अनुवाद मूल्यांकन की अगर पद्धति देखें तो फिर वो दो हैं, कौन कौन सी हैं? एक पुनर्नुवाद आधारित मूल्यांकन, दूसरी अनुक्रिया आधारित मूल्यांकन। बात करेंगे अनुवाद मूल्यांकन के लिए अंग्रेजी में कितने शब्द प्रचलित हैं, तो आप कहेंगे सर अंग्रेजी में दो शब्द प्रचलित हैं, ठीक है। चलिए अब देखो यहाँ से हम समझते हैं कुछ हिंदी पर्याय, क्योंकि आपके एग्जाम में हो सकता है आठ से दस क्वेश्चन आपको मिल जाए हिंदी पर्याय से, ठीक है, तो आप इनको इसके बिल्कुल नहीं कर सकते। उम्मीद करूंगा कि जो मैंने आपको पढ़ाए हैं या जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं इन्हीं से आपके एग्जाम में देखने को मिल जाए। देखो इनवॉइस को बीजक कहते हैं हिंदी में, कस्टम को सीमा शुल्क कहते हैं, फंड को निधि कहेंगे, ग्रांट को सहायता कहेंगे, होल्ड ओवर को स्थगित करना कहेंगे और टेंडर को निविदा कहेंगे दोस्त। चलिए कुछ ही ज़्यादा नहीं है, थोड़े से ही हैं। प्रपोजल को प्रस्ताव कहेंगे, बिल को विधेयक कहेंगे, एजेंट को अभिकर्ता कहेंगे, सस्पेंशन को निलंबन कहेंगे, लैप्स को क्या कहेंगे भाई, समय समाप्ति कहेंगे, ठीक है। एक्सचेंज की बात आएगी तो विनिमय हम कह देंगे एक्सचेंज को। चलो नेक्स्ट पढ़ेंगे, बूम को हम तेजी कहेंगे, कैशियर को रोकड़िया कहेंगे, एजेंसी को हम क्या कहेंगे, अभिकरण कहेंगे, एक्सेस को क्या कहेंगे, अक्ष कहेंगे। दोस्तों आप क्या करेंगे, इनको बढ़िया आराम से धीरे धीरे लिखते हुए चलना, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप, मैं जल्दी से पढ़ा रहा हूँ तो आप ना पढ़ें, है ना, आप धीरे धीरे से आराम से करते हुए चलें, रोक रोक करके वीडियो को आराम से लिख लें अपनी कॉपी में, लिख जरूर लेना क्योंकि एकदम से याद नहीं होगा ये। लाइब्रेरियन को हम पुस्तकालय अध्यक्ष कहते हैं, बैलेंस को हम शेष कहते हैं, या फिर हम बात करें कस्टोडियन को क्या कहते हैं, अभिरक्षक कहते हैं। कहते नहीं ये किसकी कस्टडी में है ये चीज़।
नेक्स्ट देखो, फ्री को निःशुल्क कहते हैं। अभी मैंने आपको बताया था कि फ्री की अगर बात कर रहे थे तो हमने कहा था आपसे कि मुफ्त नहीं लिखा होगा, निःशुल्क लिखा होगा, क्योंकि निःशुल्क क्या है, हिंदी का शब्द है। तो ये आपको हो सकता है वर्ड देखने में जितने भी शब्द हैं वो आपको कठिन लग रहे हों, पर ये कठिन नहीं है, है ना, ये हिंदी के शब्द हैं, इस वजह से आपको वैसे लग रहे हैं, आपने सुने कम होंगे। एडवाइस की बात करेंगे, सलाह है, या फिर होनोरेरियम की बात करेंगे तो इसे हम मानदेय कहते हैं। क्लॉज की बात करेंगे तो ये हम धारा इसको हम कहते हैं, ठीक है। चलिए कुछ और महत्वपूर्ण हिंदी पर्याय हैं उनको हम देख लेते हैं। जैसे लोन को हम ऋण कहेंगे, ठीक है, क्या कहेंगे, ऋण। इंश्योर को हम सुनिश्चित करना कहेंगे। बात करेंगे नेक्स्ट कमीशन की तो आयोग कहेंगे। विजिलेंस ऑफिसर की तो सतर्कता अधिकारी कहेंगे। कर्सर की बात करेंगे तो संकेतक इसको कहा जाता है, कर्सर को, जो आपके कंप्यूटर में घूमता है तीर बन के, ऐसा है कि नहीं। चलिए बहुत बढ़िया। नेक्स्ट गोर को हम क्या कहेंगे, त्रिकोणीय भूमि कहेंगे। और एक्सक्यूज को हम क्षमा करना कहेंगे। अपोलो अपोलॉजी को हम क्षमा याचना कहेंगे। एडवांस को हम अग्रिम कहेंगे। ट्री ऑफ नॉलेज की बात करेंगे तो इसको हम ज्ञान वृक्ष कहते हैं। चलिए अब दो से तीन और बचे हैं बस, इसके बाद कंप्लीट हो गए आपके। एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, इसको हम झगड़े की जड़ कहते हैं। To be true to one salt, नमक हलाल होना इसको हम कहेंगे। टू बेल द कैट, इसको हम बिल्ली के गले में घंटी बांधना कहेंगे। तीनों इंपॉर्टेंट है, हो सकता है आ जाए तो याद रखना आपने। बस एक और है, अब वंडरिंग होली मैन किस हिंदी शब्द के लिए प्रयुक्त होता है, तो आप कहेंगे इसको हम साधु कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, साधु। देखो होली मैन का अर्थ क्या हुआ, एक पवित्र आदमी। वंडरिंग माने जो पवित्र होता है, एक आश्चर्यजनक ऐसा आदमी जो पवित्र है उसको हम क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे सर साधु कहेंगे उसे, ठीक है। चलिए एक और रहेगा, दान ही जीवन है, तो इसको इंग्लिश में हम life means giving, life means giving, ठीक है। लाइफ का अर्थ क्या है, गिविंग माने देना। बहुत बढ़िया, आपने सारे क्वेश्चंस को बहुत अच्छे और एक बेहतरीन अंदाज में कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस की और मैं अगर बात करूं तो आपको मैं ऐसे ही बता देता हूं, बताऊं? चलिए तो बात करेंगे, अगर देखो पुनरीक्षण करते समय किए जाने वाले संशोधन को कितने भागों में बांटा जाए, तो आप कहेंगे सर दो भागों में बांटा जाए, ठीक है। तो पुनरीक्षण करते समय जो किए जाने वाले संशोधन के भाग हैं वो हैं भाषाई संशोधन और संकलन संकल्पनात्मक संशोधन। दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में सीधे आपको देखने को मिल जाए, ऐसी मैं उम्मीद करूंगा। अगर बात करेंगे एक वीडियो में संपूर्ण food processing कंप्लीट करने की, तो मात्र एक वीडियो में संपूर्ण food processing को हमने कंप्लीट किया है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, बाकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप विजिट कर लें, ठीक है। और देख के जाना है ना, पूरी यूट्यूब पर सबसे दमदार वीडियो हमने आपको दिया था ये।
और ख़ासकर देखो सब यूनिवर्सिटी के लिए हेल्पफुल रहेगा। हिंदी का आप सिलेबस देखना चाहें तो देख लें, बाकी सारी चीज़ों को झांसी, बुंदेलखंड झांसी की मैं अगर बात करूं तो उसके अनुरूप चीज़ें मैं बनाता हूं। physical education yoga की अगर बात करें दोस्तों, तो शारीरिक शिक्षा एवं योग ये आपका अगर मेजर या फिर माइनर सब्जेक्ट है, फिजिकल एजुकेशन के नाम से भी आपका ये मेजर सब्जेक्ट चलता है, तो अगर ये है तो इसके लिए हमने सारे क्वेश्चन बनाए थे, आप ज़रूर देख लें इस वीडियो को, ठीक है। और बहुत जल्द जो है, बहुत बच्चे पूछ रहे हैं कि बताओ सर फिजिकल एजुकेशन की मैराथन कब आएगी, तो बहुत जल्द आएगी, ठीक है, काम किया जा रहा है। राजनीति विज्ञान की भी मैराथन लेकर के ही आएंगे अब, क्योंकि टाइम कम है, है ना। अब तो उसे तीन वीडियो में हम, मैं सोच रहा हूँ कंप्लीट कर दूँ राजनीति विज्ञान को। पॉलिटिकल साइंस की अगर बात करें तो इसके जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं लगभग मैंने इस वीडियो में कराए हैं, आप इस वीडियो को देख लें, बाकी जल्दी मैराथन भी मिलेगी आपको। हिंदी साहित्य हिंदी अनुवाद का जो पाठ्यक्रम आप मैच करना चाहते हैं तो आप कर लें, बाकी टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, वहाँ पे पीडीएफ हम आपको उपलब्ध करवाते हैं। दोस्तों अगर बात करें अपने परिवार AIM WITH SHIVAM की, एक सरकारी नौकरी वाला जो परिवार है AIM WITH SHIVAM, जिस पे हम UP police constable, UPPET, SSC CGL, MTS सब की तैयारी कराते हैं। आप सब जुड़ जाएं। मैथ की तीन से चार क्लासेस वहाँ पे उपलब्ध हैं, जाकर के देखें, बताएं और सारी क्लासेस कैसी हैं। अगर अच्छी हैं, बिल्कुल अगर अच्छी हैं तो मैं आगे वहाँ पे कंटिन्यू करूँगा, नहीं तो फिर कंटिन्यू करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है अगर आपको समझ नहीं आती हैं चीज़ें तो। चलिए सब्सक्राइब कर लें, अगर नए हैं परिवार पर पहली बार अगर विजिट किए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जुड़ जाएं। बाकी अगर पुराने आप हमारे विद्यार्थी हैं, हमारे परिवार के सदस्य हैं, तो आप सबको इंकलाब जिंदाबाद, वंदे मातरम, है ना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और दोस्तों एक बात और सिंपल सी आपसे कहन-, कहनी है कि आप स्वस्थ ज़रूर रहें, क्योंकि अगर आप अपनी तबीयत को बिगाड़ लेते हैं, ठीक है, तो फिर एग्ज़ाम हो या फिर अदर चीज़ें हैं, कुछ भी अच्छा नहीं रहेगा। इस वजह से स्वस्थ रहना आपका बेहद ज़रूरी है। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, पूरी तरीके से अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय, हर हर महादेव।